नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का Apni Apps चैनल पर। आज का जो वीडियो होने वाला है दोस्तों, ये आपको resume के बारे में बताने वाला हूँ। आ, हम लोग जब भी किसी job के लिए अप्लाई करना होता है, अपने resume को अपडेट करना चाहते हैं या अपडेट नया resume बनाने चाहते हैं, लेकिन ऐसे समय पर हमें नहीं पता होता कि क्या फॉर्मेट रखा जाए, कैसे बनाया जाए। और बहुत सारी गूगल पर साइट्स हम सर्च करते हैं जहाँ पर काफ़ी सारी साइट जो हैं आपको बोलती हैं कि यार पैसा देना पड़ेगा तभी आप ये resume बनाते हैं। मैं तो यहाँ तक भी गया हूँ कि कुछ एप्लीकेशंस पे जब resume बनाने की कोशिश करी, पूरा resume बन जाने के बाद पता चलता है कि अब चार्जेस लगेंगे और फिर वहाँ से बैक आउट करना बहुत थोड़ा डिफ़िकल्ट हो जाता है। तो आज मैं आप लोगों के लिए एक ऐसी साइट पता करके लाया हूँ जिसमें आपको फ्री ऑफ कॉस्ट resume बना सकते हैं। साथ ही डाउनलोड करके भी मैं दिखाऊंगा कि आप कैसे डाउनलोड कर सकते हैं अपने resume को। तो आपको करना क्या है कि build resume dot learn code online dot com, ये देखिए ये जो साइट है आप इसे लिख लीजिए। मैं एक बार क्या करूँगा, डॉट इन लगाना है लास्ट में। हम्म, सो ये आप लिख कर रख लीजिए, या फिर मैं क्या करूँगा आपको जो नीचे की तरफ डिस्क्रिप्शन है वहाँ पर भी ये साइट डाल दूँगा ताकि आप यहाँ से डायरेक्टली पहुँच सकें। और बस ये साइट आपको ओपन कर लेनी है। अब देखिए ये आपको अगर आप फ़ोन में बनाना चाह रहे हैं ना, अगर कंप्यूटर में बना रहे हैं तो डायरेक्टली खुल जाएगी। अगर आप फ़ोन में बनाना चाह रहे हैं तो ये प्रॉब्लम ज़रूर आएगा कि website currently works only in desktop view. तो आपको करना क्या है, यहाँ पर ये तीन बिंदुओं पर जाएंगे आप और ये डेस्कटॉप व्यू का जो ऑप्शन होता है इसे सिलेक्ट कर लेंगे, इस पर इसे चेक कर देंगे बस, और आपका काम जो है दोस्तों हो जाएगा। इसे चेक करने के बाद ये देखिए साइट ओपन हो जाएगी और आप फिर आपको चार से पाँच टेम्पलेट देखने मिलेंगे जिन पर resume ऑलरेडी बने हुए हैं ओलिविया विल्सन के। आपको करना है क्या कि जो भी आपको अच्छा लग रहा है ना इन पांचों में से, जो भी आपको बढ़िया लग रहा है इंटरफेस की ये बढ़िया रहेगा मेरे resume के लिए, वो आप सेलेक्ट कर लीजिए। मान के चलिए आपने सेलेक्ट कर लिया है ये वाला, तो इसे सेलेक्ट का बटन दबा लेंगे आप, तो थोड़ा सा टाइम लगता है और ये इस तरीके से खुल जाता है। अब देखिए यहाँ पर सारे ऑप्शंस आपको दिए गए हैं। आप चाहें तो यहाँ पर फ़ोटो अपलोड कर सकते हैं, सिंपली आपको यहाँ पर टैप करना पड़ेगा और ये आपकी इमेजेस खुल जाएंगी। आप चाहें तो यहाँ पर अपना नाम जो है चेंज करना चाहते हैं तो ये फॉर्मेट में आप यहाँ पर टैप करेंगे, ये जो बटन है एडिट की, इस पर टैप करेंगे और फिर आपको यहाँ पर ऑप्शन नहीं मिलेगा। आप थोड़ा सा इसे ड्रैग करेंगे लेफ्ट की तरफ तो यहाँ पर आपको मिलेगा कि आप अपना नाम और जो रोल है आपका वो यहाँ पर डाल दीजिए। फिर आता है दोस्तों एक्सपीरियंस का समय, तो एक्सपीरियंस में भी आप यहाँ पर सिंपली आपको यही टैप करना है। इसको जैसे ही करेंगे तो देखिए ये सारा का सारा आप चाहें तो हटा करके अपना एक्सपीरियंस डाल सकते हैं। आप टाइटल में क्या रखना चाहते हैं, एक्सपीरियंस का ही सेक्शन बनाना चाहते हैं या फिर या फिर कुछ और बनाना चाहते हैं, एजुकेशन का बनाना चाहते हैं, वो सारी चीज़ें आप यहाँ पर लिख दीजिए। और एट द लास्ट मोमेंट अपना जो कॉन्टैक्ट वगैरह सब कुछ यहाँ पर डाल दिया आपने। एक बार चेक करने के बाद आप इसे डाउनलोड कर सकते हैं। कहाँ से करेंगे, यहाँ से अगर कुछ गड़बड़ी हो गई है, पूरा का पूरा रीसेट करना चाहते हैं तो रीसेट का बटन भी दिया है, बट डाउनलोड का बटन यहाँ पर है। सिंपली डाउनलोड का बटन दबा देंगे और देखिए ये do you want download, मैंने एक बार पहले भी डाउनलोड किया था, इस वजह से अगेन पूछ रहा है, तो ये डाउनलोड का बटन आपको दबा देना है और बस ये डाउनलोड हो जाएगा। डाउनलोड कैसे होगा, ये देखिए ऊपर की तरफ आ चुका है। इसे ओपन अगर करेंगे तो ये पीडीएफ में ड्राइव में आपके खुलकर आ जाता है। अगर आप चाहें कि मैं वापस डाउनलोड करके बताऊं, अपना नाम डालकर मैं यहाँ पर एडिट कर देता हूँ एक बार, ताकि आप लोगों को ये ना लगे कि ये मैंने डाउनलोड करके पहले से रखा हुआ है। ओके, इसे रहने देते हैं और बस इसे करते हैं डाउनलोड। जैसे ही डाउनलोड हो गया है, आपके नाम से डाउनलोड होता है, आप देख सकते हैं नाम चेंज हुआ है, बाकी सारी चीज़ हमने जैसी की वैसी रखी थी तो वहीं पर रह गई। तो ये आप भी कर सकते हैं दोस्तों, बहुत ही बढ़िया साइट मिली है, छोटा सा एक resume आपका बन जाता है। अगर आपको वीडियो पसंद आया है तो ज़रूर लाइक कर दीजिएगा, इन्फॉर्मेशन अच्छी लगी तो कमेंट सेक्शन में बताइएगा। फिलहाल के लिए इतना ही और बने रहिए हमारे साथ इस तरह। धन्यवाद।